चलिए ब्रेक के बाद स्वागत है आपका रुख करेंगे कुछ और खबरों का ला इलाज पॉल्यूशन जी हाँ राज़ानी दिल्ली में मौसम का मिजास पूरी तरही से बदल चुका है आलम ये है कि दिसम्बर के शुरुआती 15 दिन इस बार 6 सालों में सबसे ठंडे माने गए हैं वहीं तापमान के गिरने के साथ ही राज़ानी की हवा क्वालिटी भी खराब होती जा रही है डरजल हवा की गुणवता और मौसम पुना अनुमान बताने वाली एजनसी सफर के गुरुवार यानि की आज राज़धानी का AQI 337 है जिसके अनुसार आज भी दिल्ली NCR की आबो हवा बहुत खराब केटेगरी में बनी हुई है आपको बता दें कि अगर Air Quality Index AQI 0-50 के बीच रहे तो इसे अच्छी श्रेणी में माना जाता है 51-100 के बीच में रहे तो संतोष जनक जबकि 101-200 के बीच में रहे तो इसे मध्यम माना जाता है वहीं हवा की quality 201-300 के बीच रहती है तो ये खराब श्रेणी में आता है और 301-400 के बीच रहती है तो इसमें कहा जा सकता है कि बेहत खराब हवा हो चुकी है इसके अलावत 401-500 के बीच की ये quality index गंभी श्रेणी में आती है तो लगाता दिल्ली NCR का pollution अभी भी कम होने का नाम नहीं ले रहा है दिल्ली NCR की आबो हवा बेहत खराब अभी भी बनी हुई है दिल्ली NCR की हवा में घुटा दम क्योंकि लगातार दिपावली के बाद से दिल्ली की हवा बहुत ज़्यादा खराब स्थिती में बनी हुई है आज भी सांस लेने के लायक नहीं है दिल्ली NCR की आबो हवा लोगों को तमाम परिशानी हो रही है चाहे सांस लेने की परिशानी हो या फिर तमाम बिमारिया हो उसे लोगों को जूजना पढ़ रहा है शेहर में कब मिलेगी राहत की सास ये एक बड़ा सवाल यहां पर बना हुआ है कि आखिर राहत की सास लोगों कब मिलेगी क्योंकि जिस तरह से परिशन बढ़ता जा रहा है उससे परिशन की मान कब सुधरेंगे हालाद ये सवाल भी लगातार बना हुआ है कि परिशन से हालाद सुधरेंगे कब क्योंकि लगातार सरकार की तरफ से भी कोशिश की जा रही है सुप्रीम कोट में भी इस मामले को लेकर सुनवाई कोई थी कई बार उसके बार भी अभी तक दिल्ली में पॉल्यूशन जो है वो जस्ट का तस्ट बना हुआ है और जिस तरह से मौसम धीरे धीरे अब और जादा थंडा होने लगा उसके साथ ही पॉल्यूशन भी दिल्ली में उसी तरह से बढ़ता जा रहा है तो चुली अब आपको ये भी बता देते हैं कि कहां पर दिल्ली एंसी आर के किस इलाके में AQI लेवल क्या हुआ है तो दिल्ली में AQI 337 है इसके लावा आपको बता देए के नौईज़ा में AQI 315 है अगर गाज़बाद के AQI लेवल की बात करें तो गाज़बाद में AQI 244 है परिदाबाद की बात करें तो परिदाबाद में AQI 205 बना हुआ है अगर गुरूग्राम की बात करें तो महां AQI 177 है तो ऐसे में लगातार आबो हवा, दिल्ली NCR और आसपास के इलाकों की लगातार खराब बनी हुई है साथ ही आपको ये भी बता दें के दिपवली के बाद से ही लगाता दिल्ली की हवा में जिस तरह से प्रदूशन बढ़ता गया अभी हाला सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं लेकिन जिस तरह से अब ठंड का मौसम आ गया है दिसंबर के 15 दिन निकल चुके हैं तापमान में गिरावट देखी जा रही है उसके साथ साथी धुन्द भी अब और ज्यादा बढ़नी शुरू हो गई है अलाकि अगर पहड़ी लाकों की बात की जाए तो पहड़ी लाकों पर ठंड अब ज्यादा होने लगी है बर्तबारी होने लगी है जिससे मैदानी लाकों में प्रद्यूशन और ठंड बढ़ने लगी है तो बिल्ली एंसी आर के कई अलाके ऐसे हैं जहां पर प्रद्यूशन से इस्तिती अभी भी खराब बनी हुई है इसलिए कहां पर कैसे इस्तिती है ये जानने की कोशिश करेंगे गाज़ेबाद से हमाय समबाद आता जितेंद गौतम हमाय साथ जुड़ चुके हैं लाइब और नौइड़ा से भूपेश हमाय साथ लाइब जुड़ चुके हैं जितेंद सबसे पहले आपके पास आना चाहूंगी अभी अगर देखें बीते दिन की दो तिन दिन की बात करें तो दिल्ली NCR में देखा जाये तो सबसे जादा प्रदूशित गाज़ेबाद ही था अभी कैसी स्तिती है वहाँ पर प्रदूशिन को लेकर जिबल को देखें गाज़ेबाद के अगर बात की जाए तो गाज़ेबाद में परदूशिन का जो लेविल है वो लगातार बढ़ता वह नज़रा रहा है जहां लोगों ने उमीद लगाई तकी जिस तरह से बारिस होगे और उसके बाद जो हवा चलेगी उससे परदूशिन लेविल कहीं न कहीं कम होगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ है अगर गाज़ियबाद के इंदरपुरम की बात की जाए तो वहाँ पर 245 के आसपास परदूशिन लेविल है अगर संजेन अगर और वसंदरा की बात की जाए तो वहाँ पर 245 के आसपास का वसंदरा लेविल है लेकिन सबसे बड़ी बात ही है कि गाजियाबाद के लोनी की बात की जाए तो वहाँ पर 347 क्योंकि बेहादी जादा खराब है जबकि उस इलाके में सबसे जादा परदूशन इसलिए है क्योंकि वहाँ पर इंडेश्ट्रिल एरिया जो है उन पर किसी भी तरह के सरकार का किस जलाने जैसी जो घटना है वो आम हो चुकिए और जिसके चलते लोनी का जो परदूशन है वो काफी बड़ा हुआ है अच्छी बिल्कुल जिस तरह से देखे आप बता रहे हैं कि कूड़े जलाने की घटना ही हो इस तरह के मामने लगाता सामने आ रहे हैं लेकिन लगातार प्रसाशन में इन सभी चीजों को लेकर सतर खलट अप फिर इस तरह की चीजे क्यों हो रही हैं कि कहींपा कूरे जलाए जा रहे हैं या पर कुछ और चीज़े जलाए जा रहे हैं लेकिन इस contemporane की लोगों को नोलिज कैसे होगी इसके लिए अगर बात की जाया नगर जो पर्दोशन को कम करने कि कवायदौ को किर जाता है। जोग difumm समझ आपढ़ाद बरी 청व परसाशन को पहल करने पढ़ेंगे। ताकि लोग जो है, पॉलूशन को लेकर चिंतित हो, क्योंकि आज की समय में देखा जाता है कि आप से जहां आप परे उसके चार गली छोड़के या चार किलो मीटर चोड़कर वहां पर भी इस तरह से बढ़े असानी सो कूरा जला दिया जाता है या इस तरह का रो मैटेरियल जला दिया जाता है, जिससे पॉलूशन बढ़ता जा रहा है जिए जिस तरह से अब प्रदूशन तो अभी कम नहीं हुआ है, ठन अब और ज़्यादा बढ़ने लगी है, हम दुन्द देखते हैं सुभा के समय में, विजबिल्टी बहुत ज़्यादा कम हो जाती है, बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं दिख पाता आगे का, तो ऐसे में देखिया अब और ज़्यादा ठन बढ़ेगी, आगे-ागे कोरा भी पड़ेगा, तो प्रदूशन कम होने के कहीं असाद नहीं नज़र आएंगे, जिबलकुल देखिए, आब जो प्रदूशन है वो इस पर के अंदर ही रहती है, तो जो प्रदूशन के जो कठ है, वो आपके आसमान में 200-400 फीट से नीचे ही रहेंगे, अगर आवा तेज चलती है, तो कहीं नहीं हो सकता है, कि जिस तरह से पॉलुशन बढ़ रहा है, वो कम हो, अब ऐसे में सबसे बड़ी बात ही है, जिस तरह से और इसके अलावा ठंड बढ़ रही है, और दूसरा पॉलुशन का जो लेविल है, वो किसी से चिपा नहीं है, तो इसके चलते हैं, अगर लोगों की बात की जाए, उनके स्वास्ते की बात की जाए, तो अगर अस्पतालों में बात की जाए, तो लगातार जो है, इस तरह क बढ़ रहा है, यह उन्हीं के लिए हानिका रहा होगा, लेकिन इसमें कहीं न कहीं परसाशन की भी गलती है, कि उन्हें लोगों को जागरू करना चाहिए, कि इस तरह से कहीं भी भार कुछ चीजे ना जलाएं, पनिया न जलाएं, अकूरे न जलाएं, जी बिल्कुल देख यह तो एक बड़े इस तरह के प्रोग्राम से लगातार होने चाहिए, ताकि लोग समझ सके, अब जैसे सर्दी आते ही, जो परदूशन बढ़ता है, और फिर जब गर्मिया तेज होते है, तब जाकर परदूशन बढ़ता है, लेकिन यह दो से चार महीने ऐस होते हैं, जिन पर लोगों को सम्झाने के जरूरत है, लेकिन नगर निकम यह तिर तमाम ऐसे परसाषनिक अदिकारिया से हैं, जिनको इस छीज की साइद हो सकता है, हम कहा सकते हैं, हम क्या सर्दी नहीं है, यह निजह बंढ़ता है, तो लोग प्रम्रेगं सम्झ सके होते हैं, और लोगों हम जैसे अब बच्चों की बात करें तो बच्छों को भी परिशानी होती हैं तो लिहाजा साओ बच्छ mike Pridush करते हैं जिन को सबस्यादा पॉलुशन से नुक्सान होता है बुदूर्ग जो है अगर वो घर में बैटे हैं और जो महिला है वो भी घर में लेकिन सबसे बड़ी बात है कि बच्चों को स्कूल के लिए निकलना पड़ेगा ऐसा तो है नहीं कि गाजेबाद में सब एसी कहीं ने कहीं यह है कि बच्चों को भी और या फिर इस्कूल परकाशन को भी और खास तोर पर गाजेबाद जिला परकाशन को यह शूचनी पड़ेगी जिस तरह सब पोलुशन बढ़ रहा है क graphics को सबसे ज़्यादा खत्रा है क्योंकि उस लेक्सेनेटेड नहीं है ऐसे इम और देखे अगर गाज़ेबाद की बस बात की जाए तो गाज़ेबाद में नगर निगम की तरफ से क्या कुछ कदम उठाए जा रहे हैं प्रदूशन को रोकने के लिए जी गाजेबाद के अगर बात की जाए तो नगर निगम की तरफ से वो तमाम सड़के ऐसी हैं जिन पर वो एक दावा करता हैं कि हम यहां पर जो है जल का छिड़काव करा रहे हैं लेकिन वो जल का छिड़काव कितनी देर उपता है यह सबसे बड़ी बात है अगर आपने सु पूरी तागत लगा दे तो भी पूरे गाजयबाद के खासकर सिटी की इतनी सड़के हैं कि उन पर लगाता जो है जल सिटकाव नहीं कर सकता है और दूसरे और अगर पॉलिशन की बात की जाए तो लगाता जिस तरह से कोड़ा जलाया जाता है तो जरूरत है वहां के लोगों बात के जाए तो नगर निगम भी कोशिश तो कर रहा है लेकिन उसके बात भी प्रदूशन की मान लोगों पर पड़ रही है तो दिल्ली NCR में प्रद्यूशन अभी भी आपको बता दें लगातार बरकरार है बना हुआ है जिससे लोगों को तमाम परिश्वानिया हो रही है पहाड़ी इलाकों पर वर्फारी हो रही है जिससे मेदारी इलाकों में ठंड और ज्यादा बढ़ गई है तापमान में गिरा हो गई है समझ लोगों को नहीं आ रहा है कि आखिर ये प्रद्यूशन है या फिर कोहरा है तो कहीं न कहीं परिशानी लोगों को बढ़ रही है वो इसलिए क्योंकि सांस लेने की परिशानी लोगों को आ रही है इसके साथ आपको बता दें तमाम दिक्कते ऐसी हैं तमाम प जब तक दिल्ली एंसी आर या उसके आसपास के इलाकों में प्रद्यूशन से हालात नहीं सुधर जाते फिलार कले बस इतना ही आप देखते रहें नियूस फॉल इंडिया